हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में index function के बारे में सीखेंगे। जो index function है बहुत ही powerfull है Vlookup formula से। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाओगे तो यहाँ पे आपको Advance Excel और VBA मैक्रो का पूरा प्लेलिस्ट मिल जाएगा, जिसमें 47 वीडियोस है बेसिक excel से लेके एडवांस लेवल तक, और प्लस में VBA भी है। आप VBA भी सीख सकते हो साथ में। और यदि आप एडवांस लेवल का VBA सीखना चाहते हो जो जॉब के पर्पज़ के लिए, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। जो index function है Vlookup से powerfull क्यों है, पहले मैं आपको एक Vlookup के बारे में बताना चाहूँगा। Vlookup काम कैसे करता है। जैसे ये मेरा टेबल है, ठीक, अब इस टेबल में जो है, जो क्या सर्च करेगा, जो लुकअप वैल्यू है जो हमने सेलेक्ट किया था लुकअप वैल्यू, वो पहले वाले कॉलम के अंदर सर्च करेगा। जैसे ही ये सर्च मिल जाएगा उसको, वो यहाँ से जो भी कॉलम होगा इसके अगेंस्ट में इधर, वो जिस कॉलम index जो भी नंबर डालोगे वो उसका देता है रिजल्ट। तो यदि आप, तो पहले कमजोर क्या है कि वो हमारा जो Vlookup function का, कि वो हमेशा जो लुकअप वैल्यू है वो पहले कॉलम के अंदर होना चाहिए। लुकअप कॉलम है जो भी है वो पहले कॉलम के अंदर होना चाहिए। यदि मेरा कॉलम यहाँ पे है, यहाँ से है, और मेरे जो लुकअप कॉलम इसके अंदर है, तो जो लुकअप वैल्यू है ये हमेशा इसके अंदर सर्च करेगा। जो नेम है वो हमेशा किस में सर्च करेगा, इस कॉलम के अंदर, पहले वाले कॉलम के अंदर। तो पहली कमजोरी ये हो जाती है। दूसरी कमजोरी क्या है, Vlookup हमेशा लेफ्ट से राइट की तरफ सर्च कर सकते। जैसे मान लीजिए ये मेरा डेटा है, मेरा लुकअप वैल्यू ये है, तो जो Vlookup है ये इससे राइट की तरफ सर्च करके दे देगा वैल्यू कोई भी, लेकिन ये इधर से लेफ्ट की तरफ नहीं सर्च कर सकता। तो एक बार ट्राई करके मैं आपको दिखाता हूँ। इक्वल टू डाला Vlookup, लुकअप वैल्यू हमारे ये है, कोमा टेबल है रे, तो हमने जैसे बताया था कि स्टार्टिंग पहला कॉलम जो है लुकअप वैल्यू का लेना है, तो हमारा कॉलम कौन सा है, नेम वाला है, तो मैं नेम से स्टार्ट करूंगा लेना, और यहाँ से राइट की तरफ सिलेक्शन करूंगा, लेफ्ट की तरफ हम नहीं सिलेक्ट कर सकते। कोमा टोटल सैलरी चाहिए तो मुझे कौन सा कॉलम index से डालना होगा, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर। तो जहाँ से भी हम सिलेक्शन करते हैं वहाँ से स्टार्टिंग होती है। तो चौथा नंबर क्या है, तो यहाँ पे चार डालेंगे, फोर कोमा जीरो एग्जैक्ट मैच के लिए एंटर करते हैं, तो यहाँ पे रिजल्ट आ जाता है हमारा। लेकिन क्या ये मेरा जो है एम्प्लॉय आईडी है ये सर्च कर सकता है? नहीं, क्योंकि मैं अगर Vlookup लगाता हूँ तो है लुकअप वैल्यू मेरा नेम है।
और कॉलम जैसे मैंने आपको बताया था कि जो वैल्यू सर्च होता है वहीं से हमें टेबल सिलेक्ट करना होता है पहला कॉलम, तो हम ऐसे नहीं सिलेक्ट कर सकते हैं, हम इधर से राइट की तरफ सिलेक्ट कर सकते हैं। तो Vlookup है राइट की तरफ काम कर सकता है, इससे इधर का सर्च करके नहीं देगा तो हमारा रिजल्ट, रिजल्ट है वो नहीं आएगा। तो इसलिए index function है बहुत ही powerfull है Vlookup formula से। तो ये काम कैसे करता है इसके बारे में स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले डालोगे इक्वल टू index, index डालोगे, उसके बाद एरे, एरे मतलब आपको पूरा अपना बिंदास होके अपना पूरा जो टेबल है जहाँ पे आपका डेटा है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट कर लिया आपने, जितना भी डेटा है आपका जहाँ पे डेटा है टेबल जो भी है वो सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद कोमा दीजिए, रो नंबर मतलब जो भी आपने सिलेक्शन किया है उसके कौन से रो नंबर का डेटा चाहिए। तो मुझे यहाँ से मैं पहला रो नंबर ये है, दूसरा ये, तीसरे रो का चाहिए, तो यहाँ पे थ्री डालूँगा मैं, कोमा, उसके बाद कौन से कॉलम का डेटा चाहिए, तो यहाँ से स्टार्ट करूँगा एक दो, क्योंकि मेरा सिलेक्शन यहाँ से है तो यहाँ से एक दो तीन चार पाँच, तो पांचवें कॉलम का डेटा चाहिए, तो comma five, bracket close, enter करते हैं तो यहाँ से ये रिजल्ट आ जाएगा। ठीक इसी तरीके से मैं एम्प्लॉय आईडी चाहिए तो मैं क्या डालूँगा, index, बिंदास होकर अपना पूरा टेबल सेलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद कॉमा दीजिए, कॉमा देने के बाद आपको रो नंबर यहाँ से हमें कौन सा है, टू, रो नंबर क्या है दो, एक दो तीन, तीन रो नंबर होगा, तीसरे नंबर पर होगा क्योंकि स्टार्टिंग यहाँ से मेरा पहला रो ये होगा, दूसरा ये, तीसरा ये, तो यहाँ पे थ्री कॉमा, अब कॉलम कौन सा चाहिए मुझे, पहला कॉलम चाहिए, यहाँ से हमने डेटा सेलेक्ट किया है, यहाँ से हमने सेलेक्ट किया है, तो पहला कॉलम ये आएगा एम्प्लॉय आईडी का, तो यहाँ पे वन, ब्रैकेट क्लोज, एंटर मारते हैं तो देखोगे आप इसका एम्प्लॉय आईडी भी आ गया। बट क्या ऐसा होगा यदि मैं यहाँ पे नेम कोई चेंज करता हूँ, यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ नेम, तो ये वैल्यू अभी सर्च नहीं, नहीं करेगा। ये जो इसके लिए आपको क्या यूज़ करना होगा, एक मैच फंक्शन आता है, इसके साथ हम यूज़ करेंगे, जो है index function को और भी powerfull बना देता है। तो आगे आने वाली वीडियो में हम index function के साथ और भी वीडियो डालेंगे, तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, राइट। तो यहाँ से जो है index function है, आप लेफ्ट टू राइट या राइट टू लेफ्ट में इसमें पूरा आप किसी भी तरीके से आप डेटा को सर्च कर सकते हो। बट इसके साथ क्या यूज़ होता है, index के साथ मैच फंक्शन यूज़ होता है, तब ये पूरा डायनेमिक बन जाता है। तो आगे आने वाली वीडियो में मैच फंक्शन के बारे में ज़रूर देखेंगे।
तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और index function की जो है अब ये स्टार्टिंग से सीरीज़ डालने वाला हूँ, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching.